नमस्कार WKB News के सुबा के प्राइम टेम में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं अब रुख करते हैं आज के हेडलाइन्स पर नापपुर में जिनिंग मिल मालिक से मांगे गई सवा करोड की फिरोती सहोकार सदस्यो सही छे लोगों पर मामला प्रताप नगर में दर्ज प्रांस्पोर्ट बंगले पर सेंद मारी करने वाले आरोपी पुलिस गिरफ में अठारा लाक रुपए का माल किया गया बरामत और नापपुर ग्रामिन में मुख्यादापी का वसस्ता संचालक पच्चास हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफतार और अब खबर विस्तार से नापपुर में जिनिंग मिल माली को सावकार परिवार द्वारा सवा करुड रुपए की फिरोती मांगे जाने का मामला उजागर हुआ है हाला की प्रकरन अवेश सावकारी से जुड़े होने की आशंका है अदालत के आदेश पर गुद्वार को प्रॉपएटी डीलर एवं सावकार परिवार के चार सजस्यों सहीत आदार दर्जन लोगों के खिलाब प्रताप नगर थाने में मामला दर्ज किया गया है नागपुर के प्रताप नगर थाने में शिकायत करता जिनिंग मिल मालिक बबु रहमतुल्ला शेख है जबकि आरोपी प्रॉपटी डीलर एवं साहुकार अनिल सिताराम गुपता उसकी पत्मी स्वातिय अनिल गुपता उसकी मा अनुसया सिताराम गुपता भाई सराफा व अनिल उधार में रुपए देता है 1 मई 2019 से 17 अक्टूबर 2020 के बीच में बबु को कारोबार के संबन में रुपएयों की ज़रुरत पड़ी इसकारण उसने अनिल और मंगेश से 1 करोड 6 लाख रुपए किश्टों में लिये थे बबु का कहना है कि उसने बाद में 1 करोड 45 रुपए वापस भी किये है आरोपियों का कहना है कि बबु के तरफ उनके ब्यास के 1 करोड 25 लाख रुपए बाकी है इसके लिए बबु को धमकाया जा रहा है घटित प्रकरन के दवरान बबु को आरोपियों ने फोन कर घर बुलाया और आप्राधिक प्रवरुति के अतापनगर थाने में इसकी शिकायत भी की गई थी लेकिन मामला लेंदेन से जुड़ा होने के कारण पुलिस ने से थंड़े बस्ते में डाल दिया जिससे बब्बु अदालत की शरण में गया बुदवार को अदालत के आदेश पर पुलिस ने उक्तार रुपियों के खिल कुख्या सेनमार को उसके साती के साथ पकड़ा है दोनोंने नगदी गयने तता वहान सहीत 18 लाक रुपे का माल बरामत किया गया है आरोपी हरिश अरुन्चरडे नानगाउपे 14 अमराउती तता रवी जुगेश्वर शर्मान नंदन्वन जोपर पट्टी निवासी है मिली जानकरी के मुताबिक हरिश अमराउती का को ख्यात अपरादी है उसकी बहन नंदन्वन जोपर पट्टी में रहती है वह बहन की यहां आकर रहता है उसकी बस्ती के रवी शर्मा से पहचान हुई रवी पेंटिंग तता मज़दूरी करता है हरिश ने उसे चोरी की टी का रीदी तिरा दिसंबर की रात देड़ बजे दोनों दो पईया पर सवार होकर दरक के मकान में पहुँचे बल्ली की मदद से बालकनी में आए वहां से घर में प्रवेश करके नगदी तता गहने उड़ा ले गए जब दरक घर पहुचे तो चोरी का पता चला जिसके अमराउती में पकड़ा गया चोरी के बाद दोनों ने नगदी तता पैसो का बटवारा कर लिया था पैसो से हरिज ने मोबाइल कपड़े तता दूसरी महेंगी वस्तू खरी दी इसके बाद वह पतनी के पास अमराउती चला गया दोनों को उनकी कर्तुत पुलिस को पता न दो गुटों में जम कर मार पिठ हो गई जिसमें चार लोग गंबी रूप से घाल हो गया है पुलिस ने दोनों गुटों के खिलाप आप राधिक मामले दर्चकर करीब पास लोगों को गिरस्तार किया है यशोधा नगर पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार रात करीब साड़े आट बज़े के दर्मियान फरियादी अतहर अंसारी उर्प मोनु अकबर अंसारी प्लोट नमबर पचपन नूरी मंजिल आरके लेयाउट निवासी वा अंसारी नाम का उसका मेत्र टेका नाका बस्ति निवासी मोटर साइकल से जा रहे थे उसी दवरान यशोधा नगर प्रेसर के आरके लेयाउट बिस्मिल्ला मोबाइल शॉप के सामने फरियादी की ही बस्ती में रहने वाले आरोपी असलम आरिफ अंसारी खड़ा था उसी दवरान घूर कर देखने के कारण इन दोनों का अपस में विवाद हो गया और दोनों में उसी समय मार्पिट शुरू हो गई इस मार्पिट में फिरियादी का बड़ा भाई अफसर पिताग बरंसारी भी महा पोच गए और आरोपी युवक को समझाने की कोशिश की परन्तु आरोपी ने फिरियादी के भाई और पिता के साथ भी गाली गलोच की इस घटना के समय आरोपी का भाई गुड़ू आरिफ अंसारी पिता आरिफ अंसारी वो उसके दोस्त भी महां पोच गए और हातापाई शुरू हो गई दोनों और से हुई इस चाकुबाजी में करीब चार लोग गंबिर रूप से भाय दिया है साथी पाबंदी का उलंगन करने वालों पर कड़ी कारवाई करने को कहा है नयायले ने स्वतसंग्यान लेते हुए जनहितियाची का दायर की है इस पर न्यायमूर्ती सुनिल शुक्रे वनिल पांसरे की खंड़पीट के समक्ष सुनवाई हुई मामले में नयायलीन मित्र अधिवेक्ता देवंदर चववा ने राष्टे गरिन ट्रिबिनल के आदेश की और ध्यान के इंद्रित किया मांगी रिपोर्ट नायलॉन मांजे पर लगाई गई पाबंदी पर अमल करने की रिपोर्ट पाच जनवरी तक दार करने का आदेश सुनवाई के दवरान हाई कोट ने समधित जिलादिकारी मनपायुक वन अगर परिशत के मुख्यादिकारी को दिया है हाई कोट ने राय वेक्त की कि मकर संकरादी के दवरान नायलॉन मांजे पर रोक का कड़ाई से पालन करना ज़रूरी है वाक तो चला एक छोटे से ब्रेक का लेकिन बनरी कोई यह नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट साथ ही यहां Campus Interview, Guidance by Industry Expert, Practical Training at Airport, Expert Faculty, Personal Grooming जैसे कई सारे बेनफिट्स आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy वन डिग्री, त्री जॉब अपर्चुनिटीव Flywheel Aviation Academy घिव जीव डिग्री और डिप्लोमा विद जॉब Flywheel Aviation Academy, 365 गानी नगर, LAD College Square, बिसाइड करनाठिका बैंक नागपुर ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत ACB नापकुर की टीम ने बुधवार को पार्शियों निस्तीत तथागत विद्धाले करमभाड की मुख्यद्यापिका वस्तंस्ता के संचालों को 50,000 रुपे के रिश्वत लेते हुए रंगे हाध गिरफतर किया है मिली जानकारी के मुताबिक शिकायत करता सायक शिक्षक के पत पर निमित करने के एवज में 6,50,000 की रिश्वत की मांगी थी संचालग भामराद मेश्राम की पतनी संस्ता में ही मुख्यद्यापिका के रूप में कारे रत है भामराज के कहने पर उसकी पतनी शांता शीला भामराज मेश्राव ने फिरियादी से रिश्वत के पैसों की मांग की और पैसे नहीं देने पर फिरियादी की पाटशाला में अटेंडन पुस्तिका पर हस्ताक्षर नहीं करने दिये जिसके बाद आरोपियों ने फिरियादी को रेगुलर करने और एकसेस करमचारी नहीं ठैराने के लिए 6,5,000 रुपए की रिश्वत देने की मांग की इस रिश्वत की पहले हपते की किस्ट के रूप में फिरियादी से 50,000 रुपए आरोपियों ने मांगे रिश्वत नहीं देने की इच्छा के चलते ही फिरियादी ने इसकी शिकायत ACB से की एंटी करप्शन ब्यूरो नाकपुर की टीम ने शिकायत की तस्दीक कर गोपनी रुप से ट्रैप लगाने की कारवाई करते हुए दोनों आरोपियों को 50,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए बुद्वार को गिरफतार किया है आरोपियों के खिलाव कापर खेडा पुलिस स्थाने में मामला दर्च किया गया है बुद्वार को दोनों आरोपियों को कोट में पेश किया गया जहा कोट ने उन्हें एक दिन के पुलिस कस्टेडी रिमान में भेज दिया है नापपुर एलवेस्टेशन के प्लैटफॉर्म नमबर आठ पर गुपत जानकारी मिलने के बाद पूरी एक्सप्रेस की जनरल कोच में लावारिस हालत में एटियस की टीम ने गांजा बरामत किया है पकड़गे गांजा की कीमत एक लाग पचपनाजार दोसो पचास रुपए बताई जा रही है जिसे दो बैग में लावारिस हालत में जनरल गोगी की एक सीट के नीचे रख कर लाया जा रहा था पुरे देश भर में नशिली पधारतों की तसकरी की रोकताम करने वने साल के मदेज़र ट्रेनों में विशेश रूप से निगरानी करने के निर्देश दिये गए है इसी कड़ी में एटियस की टीम को गुपत जानकारी मिली थी कि कुछ लोग पुरी एक्सप्रेस में नशिले पधारतों की तसकरी कर ला रहे है मंगलवार रात करीब साड़े दस बजे पुरी एक्सप्रेस नाखपुर रेल्वेस्टेशन के प्लैटफॉर्म नमबर आट पर पहुची थी उसी दवरान दो जनल कोच की एक बोगी की तलाशी के दवरान टीम को एक सीट के नीचे रख हुए दो संग्दिक बैग दिखाई दिये जिसकी जांच करने पर उसमें गांजा पाया गया इस गांजे की कुल मातरा 10 किलो 350 ग्राम थी जिसे नीचे उतार कर आगी की कारवाई के लिए जियारपी नाकपुर के हवाले किया गया है पकड़े गांजे की कुल कीमत 1,55,250 रुपए बताई जा रही है नाकपुर एल्वेस्टेशन के स्लीपर वेटिंग हॉल से 11 दिसम्बिर की रात एक यातरी के बैक से लैप्टॉप चोरी हो गया था इस मामले में आरपी एफ की टीम ने CCTV फूटेज की मदद से आरपी को गिरफतार किया है और उसे आगी की कारवाई के लिए जियारपी नाकपुर के हवाले किया गया है मिली जानकारी के मुताबिक 11 दिसम्बर 2021 के दर्मियान यातरी मयंक राजेंदर बांबल पांडूर नाच छिंदवाडा निवासी ने रेलवेश स्टेशन सी आरपी एफ थाने में आकर शिकायत दी थी कि रेलवेश प्लाटफॉर्म नंबर एक पर बने स्लीपर वेटिंग हॉल से उसके बैक से अग्यात आरपी ने लैप्टॉप चुरा लिया है इसी शिकायत पर ड्यूटी पर तैनाथ सायक उपनिरिक्षक सितारा मजाट ने तुरंद वेटिंग हॉल में लगे सिसिटी वी कैमेरा को जब चेक किया तो उन्हें स्लीपर वेटिंग हॉल से एक संदिक बैक उठाते हुए दिखाई दिया इसकी तुरंद जानकारी ड्यूटी पर तैनाथ आर्पियफ स्टाफ को दी गई परन्तु काफी कोजबिन करने के बाद भी यह संदिक बैक्ति टीम के हाथ नहीं लगा इसकी शिकायट जी आर्पी नाकपुर में भी दर्च करवाई गई 15 दिसंबर 2021 को CCTV रूम में तैनाथ प्रदान आरक्षक भुपेंदर बातरी को रेल्वे स्टेशन के स्लीपर वेटिंग हॉल में समय करी आठ बच कर दो मिनिट बजे पर वस संदिक त्वेक्ति दो बारा दिखाई दिया जिसकी तुरंग जानकारी उन्होंने अपने ड्यूटी परतैनाथ आरक्षक अजय सिंग, आरक्षक नवीन कुमार सिंग, मुनेश कुमार गवतम, वसी यार भी नाकपुर के प्रदान आरक्षक मुकेश राठोड को दी तुरंद कारवाई करते हुए टीम ने वेटिंग हॉल में जाकर उस संदिक द्यूअ को पकड़ लिया, नाम पता पूछने पर, उसने अपना नाम सचिन राज़ेश ठाकरे, ओम साई नगर, भंडारोड, मौदानिवासी बताया कड़ाई से पूछताच करने पर उसने 11 दिसंबर की रात प्लाटफॉर्म नंबर 1 के स्लीपर वेटिंग हॉल से लैप्टॉप की बैक चुराने की बाद स्विकार कर ली, जिसके बाद उसकी तलाशी लेने पर उसके पास एक ड्राइविंग लाइसेंस, चार एटिम कार्ड और एक गाड़ी की चाबी भी बरामद हुई है, आरोपी को आगे कारवाई के लिए जियारपी नाकपूर के हवाले किया गया है, बकड़ा गया आरोपी एक शातीर चोर है, इससे पहले नाकपूर सहीत मौदा, मुंबई, सीताबडी सहीत चोरी के करीब 15 मामले उसके उपर दर्ज है, इस कारवाई को वरिष्टमेंडल आयुक्त आश्यतोष पांडे के मारगदरशन में आरपी एफ की टीम ने अंजाम दिया है, नाकपूर के बजाजनगर थाना अद्रगत लक्ष्मिनगर निवास से एक वेक्ति के साथ, साइबर अपरादी ने कस्टमर केर करमच पिल्लेई को, क्रेडिट कार्ट का ज़्यादा बिल आने से उन्होंने कस्टमर केर को फोन लगाया, तबारोपी मोबाईल धारक ने फिरियादी के मोबाईल पर फोन कर एक लिंक भेजी, और फिरियादी के उस लिंक पर क्लिक करने को कहा, जैसे ही उस लिंक पर क्लिक केया, उनके मोबाइल पर आया हुए OTP नमबर पूछा और उसके बाद फिर OTP नमबर बताते ही उसके खाते से एक लाख निकाले जाने का मैसेज प्राप्त हुआ दोकादडी की बात का पता चलते ही फिर यादे ने इसकी शिकायत पुलिस से की है पुलिस ने आरोपी के खिलाब भारतिय दंडविधान की धाराच 420 वसहदाराच 666 DC आईटेक की तहत मामलाद दर्च किया है और जांच कर रही है तो सूबर के प्रैम टैम में बस इतना ही लेकिन खबरों का सिलसिला लगाता रह जारी